So welcome to SHUKLA STUDY POINT. आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel SHUKLA STUDY POINT में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे hindi sahitya ba 1st year के बारे में और जानेंगे ba 1st year में hindi sahitya से किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। पेपर वन के बारे में आज की वीडियो में चर्चा करेंगे। hindi sahitya पेपर वन, madhyakaalin hindi kavy, किसी किसी यूनिवर्सिटीज़ में इसी को आदिकालीन तथा madhyakaalin hindi kavy के नाम से जाना जाता है, या फिर आपसे आदिकालीन हिंदी काव्य के बारे में पूछे, मध्यकालीन हिंदी काव्य के बारे में पूछे, दोनों काव्य के बारे में पूछे, उसके वीडियो के बारे में मतलब कि उस पूरे के पूरे पेपर के सिनेरियो के बारे में आज की वीडियो में हम चर्चा करेंगे। बड़े ही आसानी से सारे मुद्दे को समझाने का प्रयास करूंगा मेरे प्यारे दोस्तों, एक भी मुद्दा आपसे छोड़ करके नहीं जाएगा। आपको जैसा कि पता होगा hindi sahitya क्या है, एक रुचिकर विषय है मेरी, और साथ ही साथ यह रुचिकर विषय मेरा क्यों बना इसके संदर्भ में एक दिन मैं वीडियो बनाऊंगा। साथ ही साथ आपका रुचिकर विषय कैसे बन सकता है इसको भी मैं बताने का प्रयास करूंगा। hindi sahitya एक प्रकार से सुरम्य, मनोरम्य एवं मधुरम्य सब्जेक्ट होता है, जिसको पढ़ने के बाद में जितने भी आपके चाहे जो भी गम या फिर कुछ भी हो आपके शरीर में, या फिर आपके मानसिक तनाव हो किसी भी प्रकार का, सब दूर हो जाता है hindi sahitya को पढ़ने के बाद में। हर एक प्रश्न का जवाब होता है hindi sahitya में मेरे प्यारे दोस्त। आज के वीडियो में उसी सभी विशेषताओं के बारे में hindi sahitya की हम चर्चा करेंगे। बात करें मेरे प्यारे दोस्तों, और ध्यान रखेंगे chapter 1 के बारे में आज की वीडियो में हम चर्चा करने का प्रयास करेंगे। मतलब chapter 1 में आपका bhaktikaal जो है, bhaktikaal में किस प्रकार की चीज़ें होती हैं, bhaktikaal की क्या-क्या विशेषताएं रही हैं, उसमें कृष्ण भक्ति शाखा, राम भक्ति शाखा जो है, उसके बाद में यह सगुण जो है धारा के दो पहलू थे। साथ ही साथ आपके मैं अब ये भी बात करूंगा कि निर्गुण के दो पहलू जो ज्ञानाश्रयी और प्रेमाश्रयी के नाम से आने आते हैं, उनकी क्या-क्या विशेषताएं रही, आखिरकार उनमें कौन-कौन से कवि इंपॉर्टेंट रहे हैं, उनके बारे में बताने का प्रयास करेंगे। बड़ी ही आसानी से सारे मुद्दों को समझने का प्रयास करेंगे मेरे प्यारे दोस्तों। वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। या था मैं सिनेरियो थोड़ा सा बता रहा हूँ आपको पेपर में डिस्क्रिप्शन की इस वीडियो के अंतर्गत क्या होने वाला है। बहुत ही शालीनता से, बहुत ही आसानी से मुझे केवल सुनना है मेरे प्यारे दोस्तों। सारा फोकस आपका मुझ पर होना चाहिए और मेरा फोकस होगा किस पर, hindi sahitya पर। तो इस प्रकार से मैं माध्यम का कार्य करूंगा और आप क्या करेंगे भैया, तो माध्यम का कार्य मैं करूंगा आपके बीच में और आपके ज्ञान के बीच में, और माध्यम मैं हूँ। साथ ही साथ ध्यान रखेंगे, बस आपको माध्यम के रूप में हमको ग्रहण करना है, अपने आप अंदर उतारना है और इस प्रकार से hindi sahitya को अपने मन में उतार लेना है और आत्मा के द्वारा उसको समझना है। चलिए बात करते हैं मेरे प्यारे दोस्तों hindi sahitya की। hindi sahitya, hindi sahitya कहने के लिए एक बहुत अच्छा सब्जेक्ट है और बहुत ही कहने के लिए नहीं, वास्तविक रूप से ही hindi sahitya एक अच्छा सब्जेक्ट है मेरे हिसाब से। तो हिंदी साहित्य के जब जो हम पढ़ते हैं तो ये दो शब्दों से मिलकर के बनता है hindi sahitya. सबसे पहला शब्द आपका है हिंदी और दूसरा शब्द है साहित्य। बड़ी ही ध्यान समझिएगा मेरे प्यारे दोस्तों, चाहे आप hindi sahitya किसी अन्य परीक्षा की तैयारी के लिए पढ़ रहे हों, चाहे बीए की परीक्षा के लिए, तो हालांकि बीए का पर फोकस मेरा अधिकतर रहेगा क्योंकि बीए के स्टूडेंट्स की वजह से मैं यह सारी वीडियो बनाता हूं और बीए वाले जो हैं मुझे अतिशय प्रिय हैं, तो उनके लिए यह वीडियो बनाने का प्रयास करता हूँ। hindi sahitya दो शब्दों से मिलकर के hindi sahitya बना है, पहला तो हिंदी, दूसरा साहित्य। साहित्य क्या होता है, हिंदी क्या होती है, इसको जानेंगे। हिंदी क्या है सबसे पहले इसको जान लीजिए। हिंदी क्या है मेरे प्यारे दोस्तों, हिंदी जो है यह बोलियों का समूह है। हिंदी भाषा जो बनी है, सबसे पहले जो भाषा आई आपकी मेरे प्यारे दोस्तों संस्कृत भाषा, इसको एक मिनट में समझिएगा। संस्कृत भाषा सबसे पहले भाषा अगर कोई आती है तो उसका नाम है क्या, संस्कृत। और संस्कृत के संदर्भ में कहा जाता है, एक श्लोक प्रचलित है कि भाषा सुमुख्या मधुरा दिव्या गीर्वाण भारती तस्या ही मधुरम काव्यम तस्मादयपि सुभाषितम। मेरे प्यारे दोस्त, यहाँ पर इसका मतलब होता है कि भाषा भाषा सुमुख्या मधुरा मतलब भाषाओं में मुख्य मधुर मुख्या मधुरा दिव्या गीर्वाण भारती अर्थात देववाणी कही जाने वाली हमारी भाषा जो है वह संस्कृत है। तस्या ही मधुरम काव्यम तस्मादेपि सुभाषितम, मतलब इसमें जो काव्य वर्णित है, इसके जो अक्षर हैं, इसकी जो सूक्तियाँ हैं, इसकी जो उक्ति है मतलब कथन है संस्कृत में, वह सभी के सभी कैसे हैं, बड़े ही प्रभावशाली और बहुत ही अच्छे हैं। ठीक, तो तस्या ही मधुरम काव्यम, मधुर काव्य है, तस्मादयपि सुभाषितम, और मन को लुभाने वाला और हृदय को मनोरम्यता पहुंचाने वाला है हिंदी साहित्य, सॉरी संस्कृत साहित्य का काव्य ग्रंथ। ओके, आइए बात कर लेते हैं आगे मेरे प्यारे दोस्त। इस संस्कृत भाषा से बना क्या, इस संस्कृत भाषा से बनी आपकी पाली भाषा। कौन सी भाषा बनी? पाली भाषा बनी। बड़े ही ध्यान समझिएगा मेरे प्यारे दोस्तों। उसके अंदर बनी आपकी पाली भाषा। संस्कृत में जिस संस्कृत में एक शब्द को मैं बताना चाहूँ तो धर्म, धर्म शब्द संस्कृत का शब्द है। इसी धर्म से बना क्या, जब संस्कृत का बिगड़ा हुआ रूप क्या है, संस्कृत का बिगड़ा हुआ रूप पाली, और पाली में इस धर्म को हम क्या किस नाम से जाने लगते हैं, धम्म के नाम से जानते हैं मेरे प्यारे दोस्तों। ध्यान होगा आपको, धम्म के नाम से जब हम इसको जानते हैं तो उसमें सही तरीके से हम धम्म धम्म पढ़ते हैं। इसी प्रकार से पाली के बाद में हम प्राकृत भाषा में प्रवेश करते हैं। तो जैन का जो है आपका रहा है पाली, तो यहाँ पर जैन जो धर्म था इसके लिए पाली आपका। उसके बाद में यहाँ पर भी धम्म का धम्म ही रहता है। और यह बौद्ध ग्रंथों में अगर इसको पढ़ेंगे तो यह भाषा आपको मिलेगी प्राकृत। प्राकृत के बाद में जो भाषा बनी मेरे प्यारे दोस्तों, तो संस्कृत का बिगड़ा हुआ रूप पाली, पाली का बिगड़ा हुआ रूप प्राकृत, और प्राकृत का बिगड़ा हुआ रूप क्या बनेगा, तो प्राकृत का बिगड़ा हुआ रूप बनेगा आपका मेरे प्यारे दोस्तों अपभ्रंश। क्या बनेगा? अपभ्रंश बनेगा। और अपभ्रंश का बिगड़ा हुआ रूप क्या बनेगा मेरे प्यारे दोस्तों, तो अपभ्रंश का बिगड़ा हुआ रूप हो गया आपका अवहट्ट। क्या हो गया? अवहट्ट हो गया।
ठीक, उसके बाद में और अवहट्ट का बिगड़ा हुआ रूप आपका क्या होगा? अवहट्ट का बिगड़ा हुआ रूप मेरे प्यारे दोस्तों हिंदी। क्या और अवहट्ट का बिगड़ा हुआ रूप होगा आपका हिंदी। तो इस प्रकार से आप समझ सकते हैं बड़े आसानी से कि हिंदी की विकास यात्रा कितनी लंबी रही है। संस्कृत से बनी पाली, पाली से बनी प्रकृत, प्रकृत से बनी अपभ्रंश, अपभ्रंश से बनी अवहट्ट और अवहट्ट से बनी हिंदी। कहीं कहीं पे आपको पढ़ने को मिलेगा, या जो अपभ्रंश भाषा होती है, अपभ्रंश के बाद डायरेक्ट आपको आ, हिंदी भाषा के बारे में बता दिया जाता है। ध्यान रखेंगे मेरे प्यारे दोस्तों, क्यों बता दिया दिया जाता है? क्योंकि जिस प्रकार से मैं बात करूं, अगर कोई अवध क्षेत्र का व्यक्ति है और वह अवध क्षेत्र का व्यक्ति अवधी बोलता है, लेकिन अगर मैं बात करूं तो पूर्ण रूप से अगर उस अवधि की मैं विस्तृत भाषा अर्थात बड़े भाषा की बात करूं तो वह कहीं ना कहीं पे हिंदी होती है। तो हिंदी का जिस प्रकार से एक बोली होती थी, क्या हिंदी की, हिंदी भाषा की जिस प्रकार से एक बोली है, क्या एक बोली है मेरे प्यारे दोस्तों, क्या अवधि, अवधि या फिर ब्रज भाषा, कुछ भी आप बोल सकते हैं, ब्रज भाषा, खड़ी बोली। तो जिस प्रकार से हिंदी में ये सारी बोलियां होती हैं, इसी प्रकार से अपभ्रंश भाषा थी, उस अपभ्रंश का बिगड़ा हुआ रूप, मतलब गांव वगैरह में जो भाषा बोली जाती थी वह अवहट्ट बोली जाती थी, और जो शहरों की जो मुख्य भाषा होती थी वह अपभ्रंश में बोली जाती थी। इसलिए बहुत सारे विद्वानों ने सीधे अपभ्रंश के बाद में हिंदी को बता दिया है, लेकिन बहुत सारे विद्वानों ने अपभ्रंश के बाद में अवहट्ट को कहीं ना कहीं पे प्रासंगिकता दी है, मतलब उसको भी रखने का प्रयास किया है। तो इस प्रकार से आपने समझा संस्कृत से पाली, पाली से प्रकृत, प्रकृत से अपभ्रंश, अपभ्रंश से अवहट्ट और अवहट्ट से हिंदी। यह विकास यात्रा आपको पता होनी चाहिए मेरे प्यारे दोस्तों। या B A first year, second year and third year के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। चाहे जिस भी आप कहीं पर भी जाएंगे तो आपको जब तक यह नहीं पता होगा, यह बेसिक जानकारी है हिंदी के बारे में। तो हिंदी बनी कैसे भैया? हिंदी बनी इनसे, अर्थात हिंदी क्या है, हिंदी के बारे में अगर मैं बताना चाहूँ तो हिंदी को आसानी से आप बता सकते हैं। हिंदी जो है मेरे प्यारे दोस्तों, हिंदी क्या है? तो हिंदी क्या है मेरे प्यारे दोस्त? हिंदी बोलियों का समूह है। क्या है? बोलियों का समूह है हिंदी। अब जब हिंदी बोलियों का समूह, इसमें बहुत सारी बोली होती हैं, पूर्वी हिंदी, पश्चिमी हिंदी, इसमें बघेली, छत्तीसगढ़ी, फिर उसके बाद में बहुत सारी बुंदेलखंडी, तमाम सारी भाषाएं, अवधी हो गया, मगही हो गया, उसके बाद में ब्रज भाषा हो गया, भोजपुरी हो गया, तमाम सारी आपकी जो बोलियां हैं उन सभी को कलेक्शन करने के बाद में, उन सभी को इकट्ठा करने के बाद में एक भाषा बनती है, जिस भाषा का नाम है हिंदी। अब हिंदी के बारे में आपको सारी बातें समझ में आ गई, हिंदी क्या है समझ में आ गई। अब यहाँ पर बचता है मेरे प्यारे दोस्तों एक चीज़, यहाँ पर क्या, साहित्य। तो हिंदी आपकी समझ में आ चुकी होगी कि हिंदी क्या है। हमने आपसे आपको बताया था कि जो यह हिंदी होता है, हिंदी साहित्य जब हम पढ़ते हैं तो यह दो शब्दों से मिलकर के बना, एक तो हिंदी और दूसरा साहित्य, सिंपल सा है। अब जो साहित्य होता है, जो साहित्य है उसको समझ लेते हैं। हिंदी को तो हमने समझ लिया कि इस प्रकार से इसका विकास यात्रा रही है हिंदी की। अब हम समझ लेते हैं मेरे प्यारे दोस्तों कि इसके बारे में, साहित्य शब्द के बारे में और साहित्य के बारे में थोड़ा चर्चा कर लेते हैं। देखेंगे मेरे प्यारे दोस्तों साहित्य का क्या मतलब होता है। साहित्य जो होता है एक प्रकार से क्या है, सबसे पहले जानिए साहित्य क्या है।
साहित्य अधूरा विषय है। क्या है? अधूरा विषय नहीं बोल सकते इसको, अधूरा शब्द है। क्या है? अधूरा शब्द है। कैसे अधूरा शब्द है साहित्य? जिस प्रकार से मेरे प्यारे दोस्तों, जिस प्रकार से अर्थव्यवस्था जो होती है एक प्रकार से अधूरा शब्द होता है, उसी प्रकार से साहित्य जो होता है अधूरा सब्जेक्ट होता है। जैसे जब अर्थव्यवस्था हम पढ़ते हैं तो अर्थव्यवस्था को पढ़ने के लिए किसी देश का सहारा लेना पड़ता है कि भारतीय अर्थव्यवस्था के बारे में बात कर रहे हैं कि पाकिस्तान की अर्थव्यवस्था के बारे में या फिर किसी अन्य अर्थव्यवस्था के बारे में। ओके, तो इसी प्रकार से जब हम साहित्य पढ़ते हैं मेरे प्यारे दोस्तों, तो साहित्य में होता क्या है कि साहित्य को जब तक एक आधार नहीं मिलता, एक बेस नहीं मिलता, तब तक जो है पूर्ण रूप से साहित्य अपने आप में जो है अर्थ नहीं दे पाता। अब यहाँ पर साहित्य, अब किसी भी भाषा का साहित्य हो सकता है, चाहे हिंदी भाषा हो, चाहे संस्कृत भाषा हो, चाहे इंग्लिश भाषा हो, या फिर इसी प्रकार से कोई भी भाषा हो। तो किसी भी भाषा, किसी भी बोली का अपना एक साहित्य होता है। और साहित्य जो होता है क्या होता है, एक प्रकार से साहित्य मेरे प्यारे दोस्तों क्या होता है, समाज का दर्पण होता है। क्या होता है? साहित्य समाज का दर्पण होता है। दर्पण मीन्स शीशा होता है। क्या? दर्पण मतलब शीशा। शीशा जानते हैं, जिससे आप अपना मुखड़ा देखते हैं खूबसूरत सा, तो उसी शीशा को हम क्या कहते हैं, हे संस्कृत में दर्पण कहते हैं, शुद्ध हिंदी में दर्पण कहते हैं। दर्पण सब तत्सम शब्दावली आपका है। ओके, शीशा को अंग्रेजी में मेरे प्यारे दोस्तों क्या कहते हैं, मिरर कहते हैं। क्या कहते हैं? मिरर कहते हैं। आपने एक अच्छा दस या इंटर में पढ़ा होगा मिरर इमेज, ठीक, या फिर जो है मिरर पढ़ा होगा आपने, दर्पण एक चैप्टर पढ़ा होगा, समतल दर्पण, अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण, ये सारे दर्पण और लेंस भी पढ़ा होगा आपने। तो कहीं ना कहीं पे आपको पता होगा कि दर्पण क्या होता है। ठीक, समझ में आई बात। तो साहित्य जो होता है समाज का दर्पण होता है। मेरे प्यारे दोस्तों यहाँ पर एक टर्म आया समाज। समाज को भी समझना बहुत ज़रूरी हो जाता है। यहाँ पर समाज को थोड़ा समझ लिए, बिल्कुल भागने की आवश्यकता नहीं है, बड़े ही आसानी से सारे मुद्दों को समझाऊंगा। और इस प्रकार से hindi sahitya यूट्यूब पर अगर मैं बता दूं, अगर आपको मिल जाए तो उसको बताइएगा। ओके, चले हम बात कर लेते हैं मेरे प्यारे दोस्तों किसके बारे में, समाज के बारे में। अब समाज किस प्रकार से साहित्य से संबंध रखता है इसको हम समझने का प्रयास करेंगे, क्योंकि जब तक हम भूमिका नहीं समझेंगे तब तक कोई विषय वस्तु समझने के लिए आप तैयार नहीं होंगे। मैं बात करूं, जैसे मान लेते हैं आप युद्ध के लिए तैयार हो रहे हैं और आप अपना भाला ही घर पे भूल जाएं तो युद्ध में क्या लड़ेंगे, लाठी से लड़ेंगे? नहीं लड़ पाएंगे। तो इसी प्रकार से आपको जिस प्रकार से युद्ध के लिए शस्त्र और अस्त्रों की ज़रूरत होती है, ठीक उसी प्रकार से किसी भी किसी भी विषय वस्तु को पढ़ने के लिए उसके बैकग्राउंड को हमको जानना अति आवश्यक हो जाता है। उसके हम पिछले मतलब उसके इतिहास के बारे में हमको जानना होता है, उस शब्द के मतलब के बारे में हमको जानना होता है मेरे प्यारे दोस्तों। और जो व्यक्ति, जो टीचर यह चीज़ें नहीं बताता है, पूर्ण रूप से समझिए वह मनोवैज्ञानिक तरीके से नहीं पढ़ा है।
सिंपल सा फंडा है, जब तक आप नींव मजबूत नहीं करेंगे तब तक उस पर दीवार चढ़ाना दैट इज़ इम्पॉसिबल, संभव नहीं है। आगे बढ़ते मेरे प्यारे दोस्त, समाज। अब समाज को किस प्रकार साहित्य से लिंक करेंगे इसको देखिए। समाज में बहुत सारी, समाज के बहुत सारे पहलू होते हैं। समाज में एक प्रकार से एक पहलू होता है राजनीतिक पहलू। क्या होता है? राजनीतिक पहलू, राजनीतिक पक्ष या पहलू। उसमें दूसरा होता है आपका आर्थिक पहलू। क्या होता है? आर्थिक पक्ष या पहलू, कुछ भी आप बोल सकते हैं। ओके, समाज का एक तो सामाजिक पहलू होता है, लिख देते हैं, सामाजिक पहलू भी लिख देते हैं, सामाजिक पक्ष। अब इसी के साथ साथ राजनीतिक हो गया, आर्थिक हो गया, आपका सामाजिक हो गया। और इसी पे में आपका क्या होता है समाज में, चूँकि भारत की बात करें तो भारत में ही, भारत में ही हिंदी साहित्य हम पढ़ते हैं, तो इसमें धार्मिक पक्ष एक महत्वपूर्ण फैक्टर निभाएगा। अगर हम धर्म को पढ़ेंगे तो उसके बाद में हमको एक सांस्कृतिक पक्ष के बारे में भी पढ़, पढ़ना होगा। किसके बारे में? सांस्कृतिक पक्ष के बारे में। मेरे प्यारे दोस्तों, बड़ी आसानी समझिएगा, हिंदी साहित्य बहुत ही सहज हो जाएगा। ये सारे के सारे जो मुद्दे मैं आपको बता रहा हूँ, बहुत ही आसानी से सारे बातें समझ में आएगी आपको। अभी मैं समझाता हूँ। अब आप भक्ति काल, रीति काल और उसके बाद में आदि काल, चाहे हो चाहे आधुनिक काल, किसी भी चीज़ों की विशेषता पूछी जाएगी। आप विशेषताओं में मेरे प्यारे दोस्तों उसको जब समझेंगे तो किसी भी, अगर कोई भी काल को समझेंगे तो उसमें राजनीतिक पक्ष समझेंगे, राजनीतिक कारण समझेंगे, आर्थिक कारण समझेंगे, सामाजिक कारण समझेंगे, धार्मिक कारण समझेंगे, सांस्कृतिक कारण समझेंगे। मेरे प्यारे दोस्तों इस प्रकार के कारण आप समझेंगे। साथ ही साथ ऐतिहासिक कारण, यहाँ पर ऐतिहासिक कारण भी समझना होगा आपको। तो ऐतिहासिक पक्ष भी होता है समाज में कुछ ना कुछ। कैसा पक्ष होता है? ऐतिहासिक पक्ष भी होता है मेरे प्यारे दोस्तों। ये महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण पक्ष जो थे मैंने आपके सामने यहाँ पर रख दिए। अब आगे थोड़ा और एक प्रकार से प्रादेशिक पक्ष, लेकिन उसको हम नहीं कह सकते क्योंकि उसको सामाजिक पक्ष के अंतर्गत हम ही रख लेते हैं। ठीक, भौगोलिक पक्ष का इसमें ज़्यादा महत्वपूर्ण योगदान नहीं होता है। आइए बात कर लेते हैं अब समाज कैसे संबंध होता है। देखिए, जैसे आचार्य रामचंद्र शुक्ला जी को आपको जानते होंगे, हिंदी साहित्य के सबसे बड़े आलोचक हैं। उन्होंने क्या कहा था? उन्होंने कहा कि जो समाज होता है, मतलब कि जो है जब अंग्रेज, मतलब कि जब भक्ति काल के संदर्भ में उन्होंने कहा कि भक्ति काल क्यों आया। भक्ति काल को लेकर के रामचंद्र शुक्ला जी ने कहा कि भक्ति काल इसलिए आया क्योंकि उस समय जो है विदेशी आक्रांता आ रहे थे और ऐसे में जो है मुस्लिम आक्रांता बहुत अधिक मात्रा में आए और इसमें भारतीय लोगों की क्या हुई, भारतीय लोगों के बारे में या फिर भारतीय लोगों की जो संस्कृति थी, जो धर्म था, वो डूबा चला जा रहा था, मतलब कि वह दब रहा था और ऐसे में पाश्चात्य दर्शन जो था हम पर थोप रहा था। तो ऐसी कंडीशन में लोगों के अंदर यह जिज्ञासा उत्पन्न हुई कि अपने अपनी धर्म को बचाना है, अपनी संस्कृति को बचाना है। ऐसे में भारतीय साहित्य में, हिंदी साहित्य में एक नए काल का उदय होता है, उसका नाम होता है भक्ति काल। तो यह उदय का कारण बताया किसने? यह उदय का कारण बताया रामचंद्र शुक्ला ने। इसी प्रकार से हम जो है उसमें राजनीतिक पक्ष देखेंगे, राजनीति के लोग कौन कौन से आ रहे थे, मोहम्मद गौरी हो गया, मोहम्मद गजनबी हो गया, इसी प्रकार से मोहम्मद बिन तुगलक हो गया, और उस समय खिलजी वंश चल रहा था या फिर कौन सा वंश चल रहा था, उसके बारे में हमको विस्तार से यहाँ पर चर्चा करनी होती थी मेरे प्यारे दोस्तों। तो कहीं ना कहीं पे ये सारे के सारे पक्ष जो होते हैं आपके महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे किसमें, हिंदी साहित्य के इतिहास में। जब हम पढ़ेंगे हिंदी साहित्य का इतिहास तो उसमें एक एक पक्ष जो ये होंगे ना, ये आदिकाल में भी काम आएंगे, या भक्ति काल में भी काम आएंगे, या रीति काल में भी काम आएंगे, और यह आधुनिक काल के जो विभिन्न कालखंड है, भारतेंदु युग हुआ, चाहे चाहे द्विवेदी युग हुआ, चाहे आपका मेरे प्यारे दोस्तों द्विवेदी के बाद में छायावाद हुआ, छायावाद के बाद में मेरे प्यारे दोस्तों चाहे प्रगति हुआ, चाहे प्रयोग हुआ, चाहे सठोत्तरी हुई, चाहे नई कविता हुई, कोई भी कविता मेरे प्यारे दोस्तों हो जाएगी तो इसमें ये सारे के सारे फैक्टर कहीं ना कहीं पे कार्य करेंगे, क्योंकि जो समाज में चीज़ें होती हैं वही चीज़ें साहित्य में लिखी जाती हैं। इसीलिए समाज को हम क्या कहते हैं, साहित्य को क्या कहते हैं कि समाज क्या होता है, दर्पण होता है, साहित्य समाज का दर्पण होता है। अर्थात समाज में जो चीज़ें घटित हो रही हैं उसी को कोई साहित्यकार अपनी लेखनी प्रदान करता है, अपनी लेखनी के माध्यम से साहित्यिक शैली प्रदान करता है, और जब ऐसा कोई साहित्यकार करता है तो उसके लिखे द्वारा, उनके लिखे, उनकी लेखनी के द्वारा लिखे गए कथनों को, लिखे गए चीज़ों को ही हम क्या कहते हैं, साहित्य कहते हैं। अब वह साहित्य किस भाषा में लिखे गया, तो वह लिखा गया हिंदी भाषा में, इसीलिए उसको हम हिंदी साहित्य के नाम से जानते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, आप बताइए कि आपका जितना भी ये फंडा था हमने आपको बता दिया, सारा का सारा मुद्दा क्लियर हुआ कि नहीं क्लियर हुआ। कहीं ना कहीं पे रुपए पैसे वाले पक्ष पक्ष से भी जो है साहित्य पर प्रभाव पड़ता है। जैसे रीति काल में आप देखेंगे जो है अनु, अनुश्रयदाता मतलब आश्रयदाता की प्रशंसा होती थी, तो रीति काल में कहीं ना कहीं पे आर्थिक पक्ष ज़्यादा फोकस होगा, क्योंकि वहाँ पर कवियों को पैसों मिलते पैसे मिलते थे लिखने के लिए। ऐसे सामाजिक काल में समाज की जो कुरीतियाँ छायावाद में आप आएंगे, समाज में जो लोगों के लिए लोगों पर अत्याचार हो रहा था, नारी का शोषण हो रहा था, शोषितों के प्रति जो है सहानुभूति यहाँ पर दिखाई पड़ेगी आपको छायावाद में, वहाँ पर सामाजिक पक्ष आपका हावी हो जाएगा। इसी प्रकार से धार्मिक पक्ष आपका भक्ति काल में पूर्ण रूप से चरम सीमा पर आता है, सांस्कृतिक पक्ष भी इसी पर, और ऐतिहासिक पक्ष कहीं ना कहीं पे आप देखते हैं वीर गाथा काल में पूर्ण रूप से हमारे सामने आता है। और कैसे आता है मेरे प्यारे दोस्तों, आपने यहाँ पर पृथ्वीराज चौहान और जयचंद, या फिर आपने जो है तराइन का प्रथम युद्ध द्वितीय युद्ध सुना होगा, ग्यारह सौ बान इक्यानवे बानवे के आसपास मोहम्मद गौरी से हुआ। कहीं ना कहीं पे वह सब ऐतिहासिक पक्षों को हमारे सामने टटोलता, हमारे सामने दिखाई देता है मेरे प्यारे दोस्त। ये थी सारी बातें। अगर आप हिंदी साहित्य लेकर के ऑप्शनल तौर पर यूपीएससी अर्थात आईएएस की तैयारी करते हैं, ये सारे के सारे फैक्टर आपको जानने अति आवश्यक होते हैं मेरे प्यारे दोस्त। ऐसे ही हिन्दी साहित्य अगर आप पढ़ेंगे, ये समाज से रिलेशन रख के समाजशास्त्र अगर आप पढ़ते हैं और हिन्दी साहित्य पढ़ते हैं, बड़ा अच्छा कॉम्बिनेशन होता है इन दोनों सब्जेक्ट का। आइए मेरे प्यारे दोस्तों और भी मुद्दों को हम चर्चा करने का प्रयास करते हैं थोड़ा सा। तो यहाँ पर आपको साहित्य समझ में आया और हिंदी समझ में आई। तो साहित्य जो होता है इन फैक्टरों पर आधारित होता है और हिंदी जो है अपनी भाषा इन फैक्टरों पर आधारित होती है। दोनों मुद्दे समझ में आए। अब हिन्दी साहित्य जो है अभी इसका मतलब हमने समझा, लगभग 18 मिनट में हमने इसका मतलब समझा और देख लेंगे पूरे यूट्यूब पर छान लीजिएगा, अगर ऐसा वीडियो मिल जाए तुरंत डिसलाइक करके और यहाँ से आप जा सकते हैं बिल्कुल बड़े आसानी से। अगर ऐसा ना हुआ तो आप ध्यान रखेंगे SHUKLA STUDY POINT आप लोगों के साथ हमेशा जुड़ा रहता है। तो आप लोगों को करना क्या होगा, आप लोगों को यह वीडियो ऐसे छात्र एवं छात्राओं तक पहुंचाना है जो कि हिन्दी साहित्य को कठिन विषय वस्तु मानते हैं। और मैं यह चाहता हूं कि हिन्दी साहित्य हर एक बच्चे के मन में बस जाए, आत्मा में बस जाए, क्योंकि अगर जो है एक प्रकार से हिन्दी साहित्य के प्रति अगर उसका प्रेम हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, उसकी आत्मा का विकास हो जाएगा, जिससे उसकी मानवता विकसित होगी मेरे प्यारे दोस्तों। तो कहीं ना कहीं पे मेरा यह मंतव्य है कि मेरे हिंदुस्तान के, मेरे भारत के सभी लोगों को यह पता हो कि हिन्दी साहित्य कितना रुचिकर सब्जेक्ट है और हिन्दी साहित्य पढ़ने के लिए वह मजबूर हो और पढ़ने के लिए तत्पर हो। मेरे प्यारे दोस्त, मैं चाहता हूँ इस वीडियो के माध्यम से आप उन तक, सारे लोगों तक यह वीडियो पहुँचाने का प्रयास करेंगे। चलिए मेरे प्यारे दोस्तों, अब हिन्दी साहित्य के बारे में थोड़ा हम बात कर लेते हैं आ, जो है कि आखिरकार आपके सिलेबस यानी फर्स्ट ईयर वालों आपके लिए क्या है, सेकंड ईयर के लिए भी मैं इसी प्रकार से वीडियो लाने का प्रयास करूंगा और थर्ड ईयर के लिए भी। ओके, फटाफट से एक बार स्क्रीनशॉट लीजिएगा आप लोग, मैं हट रहा हूँ, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। स्क्रीनशॉट लेने के बाद में तुरंत बताइए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाफट से, फिर मैं बात करता हूँ आज के वीडियो में क्या क्या चीज़ें आपके आपको बताने वाला हूँ। ओके।